हेलो एवरीवन, मैं स्नेहा। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Mushroom haircut. तो देखिए, इनके बाल बहुत ही लंबे हैं और घने हैं। तो इनके मम्मी को इनके बालों में Mushroom cut चाहिए था। तो देखिए, सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें बाल को कोम कर लेना है। उसके बाद वाटर स्प्रे से बाल गीले कर लेने हैं। उसके बाद हमें सेंटर में से कट कर लेना है। तो सेंटर में से कहाँ से कट करना है, ईयर से, जहाँ से ईयर शुरू होता है उसके थोड़ा नीचे से मैंने यहाँ पर कट कर किया है। ये बहुत ही सिंपल तरीका है, मैं आपको बता रही हूँ। तो इस गाइडलाइन को लेते हुए एक सर्कल बना लेना है हमें। बैक से फ्रंट साइड तक एक सर्कल बना लेना है। तो देखिए, बालों को पूरा नहीं कट करना है। देखिए, जैसे हम बालों को हाथ में लेकर काटते उसी तरीके से कैंची को घुमाते चले जाना है। और ये मैंने बहुत सिंपल तरीका बताया है आपको। जो लोग नए हैं वो बहुत आसानी से haircut कर भी सकते हैं। देखिए, कान के पास हम बहुत ही आराम से, बहुत ही ध्यान से कटिंग करेंगे और बहुत ही फनी फिनिशिंग के साथ कट करते जाएंगे। देखिए, फ्रंट से बैक तक हमें गोलाई आकार देना है और ये हमारी गाइडलाइन होगी। इस गाइडलाइन के अकॉर्डिंग ही हमें पूरा haircut करना है। देखिए, कान के पास हमें बहुत ही सावधानी से कट करना है बालों को। इनके बाल बहुत ही घने थे और अच्छे और लंबे थे, तो इनके बालों में मैंने इनके मम्मी को ब्लंट कट ही सजेस्ट किया था, पर इनके मम्मी को Mushroom cut ही चाहिए था। क्या है ना, हमें कटिंग क्लाइंट के हाइट को देखकर और उनके फेस को देखकर ही करनी चाहिए। तो इनको फेस को ध्यान में रखते हुए और हाइट को ध्यान में रखते हुए हमने इनका haircut इनके मम्मी को सजेस्ट किया था ब्लंट कट। तो इनके मम्मी को मशरूम ही चाहिए था।
तो इनके नीड को ध्यान में रखते हुए हमने इनके हेयर में मशरूम कट किया है। इनकी मम्मी बोली कि इनको कुछ दिन बाद पूरा बाल निकलवाना है, बालों को पूरे बाल निकलवा देने हैं, तो इसीलिए इनके मम्मी को इनको मशरूम कट ही करना था कुछ दिनों के लिए, उसके बाद पूरे बाल निकलवाने हैं। तो देखिए उसके बाद हम क्या करेंगे, हाथों में बाल लेंगे और बहुत ही सावधानी से कट करते जाएंगे। देखिए फिंगर में बाल फंसाना है और बालों को कट करते जाना है बहुत ही सावधानी से, जैसे कि पूरे बाल एक जैसे कट होने चाहिए, कोई भी ऊपर नीचा नहीं कट होना चाहिए। देखिए नीचे से गर्दन के ऊपर शेप मारना है हमें। देखिए बहुत ही स्ट्रेट गोलाई आकार में हमें शेप देना है बालों को गर्दन के नीचे। गर्दन पे जो भी बाल होते हैं वो हमें पूरे निकाल लेने हैं। देखिए बाल अच्छे से गीले करने हैं, जितने हमारे बाल अच्छे से गीले होंगे उतना ही हमारा haircut अच्छा आएगा, मतलब कि हमें अच्छे से बाल कट करते आएंगे। देखिए बैक से फ्रंट तक हमें गोलाई आकार देना है। देखिए उसके बाद फिंगर में फंसा कर बालों को कट करते जाना है। देखिए कैंची और कोम दोनों को हमें होल्ड करना आना चाहिए। देखिए इस तरीके से कोम में बालों को फंसाना है और कैंची को बिल्कुल कैंची से कोम में बालों को फंसा कर बिल्कुल क्लोज करते हुए चलाते जाना है।
देखिए कोई भी बाल हमारा ऊंचा नीचा नहीं रहना चाहिए, इसीलिए इस साइड का बाल पूरा इधर लेंगे और कट करेंगे और बाद में इस साइड का बाल भी उधर लेके पूरे कट करते जाएंगे, तो हमारा बाल पूरे एक जैसे होंगे। आगे से भी हमें बाल एब्रो के ऊपर कट कर लेने हैं। देखिए जितना गोलाई में आता है ये कट, उतना ही Mushroom cut अच्छा लगता है। देखिए आगे भी बाल हम एब्रो के ऊपर शेप में काटेंगे, बेबी रसना कट की तरह कट करेंगे देंगे। इस कट से बच्चों का चेहरा अलग ही लगने लगता है, बहुत ही अच्छा लगने लगता है। डिफरेंट वे में मैं Mushroom cut दिखा रही हूँ। देखिए इसके बाद हमें स्ट्रीमर देना है नीचे से, स्टीमर से पूरे बाल निकाल लेने हैं हमें, कान के ऊपर के भी और ईयर के आगे के बाल भी हमें स्ट्रीमर से निकाल लेने हैं। देखिए बहुत ही प्यारा सा शेप आया हुआ है इस बच्ची को। देखिए जब भी हम बच्चों के साथ काम करते हैं हमें बहुत ही प्यार से काम करना चाहिए। अभी मैंने इनको ड्रायर दिया है। देखिए अभी ऑलमोस्ट कटिंग हमारी डन है। तो देखिए देखिए बहुत ही सुंदर कट हुआ है। तो देखिए कैसा लगा आपको ये कट, कमेंट में बताइए और वीडियो को लाइक करिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। देखिए ये हमारा फाइनल लुक है, बहुत ही सुंदर कटिंग हुई है। Bye bye.